साथिवा आप बली भादी परिचित है कि कोरोना की वैक्षिन को लेकर इंटरनेशनली और नेशनली किस तरह की खबरे हां रही है आज दुनिया में भी और देश में भी जैसा अभी आपको प्रेजेंटेशन में पूरा डीटेल बताए गया करीब करीब आखरी दौर पर वैक्षिन के रिसेट में काम पुँंचा है कि भारत सरकार हर डवलप्मेंट पर बारिकी से नजर रखे हुए हैं हम सब के संपर्ग में भी हैं और अभी यह ताय नहीं है कि वैक्सिन की एक डोज होगी, दो डोज होगी है तिन डोज होगी, ये भी तय नहीं है कि इसकी किमत कितनी होगी, उसकी किमत कितनी होगी, ये कैसे होगी, यानि अभी भी इन सारी चीजों के सवालों के जवाब हमारे पास नहीं है, क्योंकि जो इसके बनाने वाले हैं, दु इन्या के देशों के भी अपने अपने डिप्लोमेटिक इंटर्स होते हैं, डबली एचो से भी हमें इंतजार करना पड़ता हैं, तो हमें यह इन चीजों को वैस्विक संदर्व महीं आगा बढ़ना पड़ेगा. हम इंडियन डेवलपर्स और मैनिफेक्टर के साथ भी हमारी जो भी टीम काम करने हैं, यह पूरी तरह संपर्ग हैं, इसके अलावा ग्लोबल रेगुलेटर्स, अन्य देशों की गवर्मेंट्स, मल्टिनेटर इंस्टिउशन्स और साथी इंटरनेशनल कम्पनीज, सभी के सा जितना संपर्ग बढ़ सके, जितनी रियल टाइम कम्मिनिकेशन हो, इसके लिए पूरा प्रयास एक व्यवस्ता बनी हुई है, साथ यो कोरोना के खिलाब अपने लड़ाई में हमने शर्वात से ही एक-एक देशवाजी का जीवन बचाने को सर्वोच प्रास्पिक्ता अब वैक्सिन आने के बाद भी हमारी प्रास्पिक्ता यही होगी कि सभी तक कोरोना की वैक्सिन पहुँचें, उसमें तो कोई विवाद हो जी नहीं सकता है, लेकि कोरोना की वैक्सिन से जुड़े भारत का अभियान अपने हर नागी के लिए एक प्रकार से नेशनल कमिट की तरह है, इतना बड़ा टिका करना अभियान स्मूध हो, सिस्टेमेटिक हो और सस्टेन हो, यह लंबा चलने वाला है, इसके लिए हम सभी को, हर सरकार को, हर संग्रण को एक जूठ हो करके, कोडिनेशन के साथ, एक टीम के रूप में काम करना ही पड़ेगा, साथियों, व दुनिया के बड़े-बड़े देशों को भी नहीं है, हमारे लिए जितनी जरूरी है, स्पीड है, उतनी ही जरूरी है, सेप्टी भी है, भारत जो भी वैक्सिन अपने नागरिकों को देगा, वो हर वैग्यानिक कसोड़ी पर खरी होगी, जहां तक वैक्सिन के डिस्टिब जाए जाएगी, यह राज्यों के साथ मिलकर करेंगे, एक मोटा मोटा खाका भी आपके सामने रखा है, कि अगर इस पकार से डबली एचो ने जो कहा है, हम चलते हैं तो अच्छा है, लेकिन फिर भी यह निर्णे तो हम सब मिलकर के ही करेंगे, हर राज्यों के सुझाव का महत पर इसमें बहुत रहेगा, क्योंकि आखिरकर उनको अंदाज है कि उनके राज्य में कैसे होगा, हमें कितनी अतिरिक्त कोल्ड स्टोरेज की जरूरत रहेगी, मुझे लगता है कि राज्यों ने इस पर अभी बल दे करके ववस्ताय खड़ी कर देना, सुरू कर देना च जरूरत पड़ी तो अतिरिक सप्लाई भी सुनेशित की जाएगी, और इसका विस्तुर्ट प्लान बहुत जल्द ही राज्य सरकारों के साथ मिल करके ताई कर दिया जाएगा, हमारी राज्यों के और केंदर की टीम साथ लगातार वो बातचित कर रहे हैं, काम चल रहा है, क कि एंदर सरकार ने राज्यों से कुछ समय पहले आगरक किया था कि स्टेट लिवर पर एक स्टेरिंग कमिटी और यवं स्टेट और डिस्टिक लेवल पर टास्पोर का और मैं तो चाहूंगा कि ब्लॉक लेवल तक हम जितना जल्दी ववस्ताएं खड़ी करेंगे और किसी एक वेक्सिन को काम देना पड़ेगा इन कमिटियों की रेगुलर बैटे को हो उनकी ट्रेनिंग हो उनकी मोनिटरिंग हो जो ओनलाइन ट्रेनिंग होती है वो भी शुरू हो हमें हमारा रोजमरा के काम के साथ कौरोना से लड़ते लड़ते भी इस एक व्यवस्ता को भी वे मुल भारती वैक्सिन अभी दो मैदान में आगे हैं, लेकिन बहार के साथ मिलकर के हमारे लोग काम कर रहे हैं, दुनिया में जो वैक्सिन बन रही है, बेबी मैनुफेक्टिरिंग के लिए भारत को लोगों के साथ ही बात कर रहे हैं, कंपनियों के साथ, लेकिन इन सारे प्योग कर रहे हैं लेकिन कुछ लोगों को उसका रिजेक्शन आता है आज भी आता है वी साल के बाद भी आता है तो ऐसा इसमें भी संभव है निर्णय वैज्ञानिक तराजु पर ही तोला जाना चाहिए निर्णय उसकी जो अथोरिटीज है उन अथोरिटीज के सर्टिफा ुरा Satya से होनी चाहिए हम लोग के समाज जीवन की चिंता करते हैं लेकिन हम सब जानते हैं कि हम को वग्यानिक नहीं हैं कि हम इसकी एकस्परटाईज हमारी नहीं है तो हमें दुनिया में से जो व्यवस्था के तहज जो चीजा आती हैं आखिर कर उसी को इस्विकार करना प में किस प्रकार से आप डिलिवरी नीचे तक ले जाएंगे आप जितना जल्दी बहुत डीटेल प्लान करके लिख करके भेजेंगे तो निर्णे करने में सुविधा होगी और आपके विचारों का ताकत इसमें बहुत है राज्यों का अनुभव बहुत एहमियत रखता है क्य कि वहीं से ये चीज आगे बढ़ने वाली है और इसलिए मैं चाहूँगा कि आपका बहुत ही एक प्रकार से प्रोएक्टिव पार्टिसिपेशन इसमें बने यही मेरी अपेक्षा है लेकिन मैंने पहले ही कहा वैक्सिन अपनी जगा पे हैं वो काम होना है करेंगे लेकिन क कोरोना की लड़ाई जराबी ढिली नहीं पड़नी चाहिए थोड़ा सा भी ढिलास नहीं आनी चाहिए यही मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है